हेलो गाईज वेलकम टू स्टडी टाइम आज मैं यहां तो ना आपको कोई सूचना देने वाला हूं ना ही करन्ट अफिर्स का सेशन बताने वाला हूं आपने थम्नेल में देखी लिया होगा कि क्या होता है यूटीव में कैसे वर्क करता है यूटीव और आजकल कुरोना की जैसे यूटीव की आधी टीम काम नहीं कर रही है जिस बज़े से बहुत सी टेक्निकल फॉल्ट हो जा रही है आप सभी इस चैनल को बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे study for civil services ऐसे अन बहुत से भी चैनल है जो पढ़ाई से related वीडियोज बनाते हैं आपको फ्री में सारी चीज़े उपलब्द कराते हैं चाहे वो PDF हो कोई भी content हो सारे चैनल अच्छे से अच्छा content उपलब्द कराते हैं कोई भी ऐसा नहीं है कि बहुत घटिया content प्रवाइड कर आते हैं मैं आज यहां पर इनकी बात क्यों कर रहा हूं क्योंकि जो अन्य चैनल है YouTube पे dance के हो या फिर comedy channels हो या technology को हो यह सब आपस में एक दूसरे से collaborate करते रहते हैं एक दूसरे को जानते हैं अच्छे से बातचीत होती रहती है लेकिन जब भी हम study channels की बात करते हैं तो यह कभी भी collaboration में वीडियो नहीं बनाते हैं competition चलता रहता है पता नहीं इनका moral कहां जाता है इनकी नैतिक सिच्छा कहां जाती है कि यह पढ़ा रहे हैं एक बच्चे को यह खुद एक teacher है तो इनमें इतनी समझ होनी चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं अगर हम सिच्छा ही अच्छी नहीं देंगे हम teacher हैं हमको सिच्छा देने चाहिए ना कि हमको बाटना चाहिए तो जो study for civil services है इस पर एक अभी copyright strike आ गई है और इनकी आपको help करनी है मदद करनी है जैसे भी हो क्योंकि यह बहुत अच्छा content provide करवाते हैं हम भी अच्छा करते हैं और भी another channel है सारी यही करते हैं लेकिन इन्होंने एक कोई video बनाई थी इसमें अमिताब बच्चन जी की तरफ से इनको copyright strike आ गया है लेकिन एक another कोई था उन्होंने comment किया है कि अनकेडमी की तरफ से अब पता नहीं यह सच है या जूट है वो कोई another person है कि आप अपना channel बेच दीजे मतलब पता नहीं क्य चल रहा है अगर ऐसा सही है तो बहुत ही दुखत बात है तो आप जाईए उनको support करिए है ना जैसे भी हो सकता है आप उनके लिए tweet कर दीजे save study civil services इस नाम से यह twitter अभ्यान चलाए हुए है जिससे यह tweet trending पे आ जाए और अमिताब बच्चन जी इसको देख ले कि क्या उन्ह है कि वह ऐसा गरने वाले हैं क्योंकि उन्होंने यह अपनी ही voice में record किया हुआ था और ऐसा तो fair policy के तहत सही नहीं है वह दे भी नहीं सकते हैं वह एक बहुत ही अच्छे इंसान है यह हो सकता है कुछ technical glitch हो YouTube की तरफ से या फिर बहुत से लोग जलते भी रहते हैं आपस में एक दूसरे के channel से लेके और ऐसा study के channel में ही ज़्यादा देखा जाता है बाकी सब तो collaborate करते रहते हैं बट जो study के channel है वो पता नहीं इतना जलन क्यों रहता है आपस में एक दूसरे के channel से कि किसी का अगर grow कर रहा है channel तो उसको grow नहीं होना देना चाहते हैं उसके channel को ही खरी बैशे की बाते हैं हम सारा सक नहीं जानते हैं कि या है क्या नहीं है बत उन्हों ने जितना बताया है उसके हमें पता चला है कि हां उनके साथ गलत हो रहा है इक पहले जो भी चैनल है जिनमें सस्क्राइबर बेस थोड़ा अच्छा है उनको खरीद कर उनको अपने कबजे में करना चाहते हैं उन्होंने जो स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज है उन्होंने यहां तक भी बोल दिया है कि हम अपना चैनल नहीं बेचेंगे आपको जो करना है कर लीजे जैसे करना है वैसे कर लीजे अब ये बात सच है या जूट है कि INAKY ऐसा करना चाहती या कोई और ऐसा साजिस कर रहा है या फिर ये फर्जी उनके उसमें किसी ने कमेंट किया हुआ है अब जो भी बात हो मैं नहीं जानता हूँ आप कोई यूट्यूबर हैं तो आप उनकी मदद कर सकते हैं So thank you, मैं आज सिर्फ इतना ही बताने आया था और उनकी help के लिए ही ये वीडियो बनाया था कि उनकी help करिये, मदद करिये, जैसे भी हो सके So thank you